आज की वीडियो में बात कर रहे हैं cyber crime police bank account freeze को लेकर के, जिसमें काफ़ी लाख रुपए फ्रॉड के जो पैसे थे वापस कराए गए। क्या आपके भी पैसे फंस गए हैं और पैसे कैसे फंसते हैं इस फ्रॉड में, इस वीडियो में चर्चा करेंगे। सबसे पहले आपको विस्तार से इस न्यूज़ के बारे में बताते हैं, जिसमें लाखों रुपए लाखों कस्टमर्स के वापस किए गए। चलिए आपको उसको दिखाते हैं। देखिए, सबसे पहले तो ये जानकारी दी जा रही है कि 1930 जो कि हेल्पलाइन नंबर है cyber crime police का, इस पर आप जो है कॉल कर सकते हैं। Cyber crime police official website पे भी कंप्लेन कर सकते हैं। ऐसा बोला जा रहा है कि 75 परसेंट जो शिकायतें होती हैं वो ठगी की होती हैं। इस हेल्पलाइन पे 12 घंटे या इससे कम समय में 30 परसेंट शिकायतें दर्ज कराई जाती हैं और देरी सूचना देने पर वो पैसे जो है अकाउंट से निकाल लेते हैं, जो फ्रॉडस्टर होते हैं, और उस अकाउंट को छोड़ देते हैं। ऐसे में उन्हें पकड़ पाना थोड़ा मुश्किल होता है। पकड़े भी जाते हैं तो पैसे भी खर्च कर देते हैं, तो वापस लौटाना मुश्किल होता है। तो ऐसे ही जैसे ही आपके साथ फ्रॉड हो, तुरंत ही आप कंप्लेन करें, तुरंत ही उस पर एक्शन होगा, उनके अकाउंट को फ्रीज कर दिया जाएगा और वो पैसे खर्च नहीं कर पाएंगे और आपको पैसे वापस होने में ज़्यादा जो है संभावना रहेगी। फिलहाल ये बात कही जा रही है, ये न्यूज़ है जो बिहार का, इसमें बताया गया है कि कुछ समय बाद कोर्ट के माध्यम से, मतलब जब मामला cyber crime police के पास जाता है तो मामला धीरे धीरे कोर्ट की तरफ भी चला जाता है, क्योंकि जब अकाउंट ब्लॉक होती है, अकाउंट रुकता है, तो आदमी जो होते हैं, व्यक्ति होते हैं, वो सहारा लेते हैं कोर्ट का, कोर्ट के माध्यम से ही इस अकाउंट को unfreeze कराने का। तो मामला जब कोर्ट में पहुंचता है तो उसके माध्यम से जो पैसे होते हैं खाते में वापस आ जाते हैं। समय से शिकायत अगर आप नहीं करेंगे, जैसे कि बिहार में बात करें तो मई महीने की अगर बात करें तो तिरासी परसेंट राशि जो है जालसाजों के पास चली गई। सिर्फ सेवनटीन परसेंट यानी कि पाँच करोड़ बासठ लाख रुपए ही होल्ड कराए गए। समझ सकते हैं कितनी करोड़ रुपए जो है उन्होंने गबन कर लिया, खर्च कर लिया इधर उधर। होल्ड करा करके लोगों को जो राशि है, पैसा जो है लौटाने के मामले में बिहार देश में पाँचवां स्थान है। ठीक है, 2024 की बात करें, जनवरी से अब तक पीड़ितों को अठारह लाख बावन हज़ार रुपये वापस कराए गए हैं। 21 करोड़ रुपए अभी भी होल्ड हैं। 27 करोड़ 80 लाख रुपए होल्ड कराए गए थे। मई महीने में हेल्पलाइन पे एक लाख इक्यावन हज़ार कॉल आए थे, जिनमें निन्यानवे का जवाब दिया गया। 2024 में अब तक कॉल में अंठानवे परसेंट जवाब जो है दे दिए गए हैं, मतलब इन लोगों के फाइनल कर दिए गए मैटर। अब बात करें वित्तीय धोखाधड़ी संबंधित 2023 की डेटा की बात करें, बयालीस हज़ार तीस शिकायतें आई थी, जिनमें एक हज़ार छः सौ नवासी एफ I R दर्ज करा गया। सभी जिले में साइबर अपराधियों की गिरफ्तारी के लिए स्पेशल टीम बनाया गया। 2023 में एक सौ इक्यासी और 2024 में अप्रैल तक एक सौ इकहत्तर साइबर अपराधियों की गिरफ्तारी जो है अलग अलग थानों क्षेत्र में कराई गई। अब बात करें इसमें मोबाइल नंबर जिससे फ्रॉड कॉल किया जा रहा था उन्हें भी ब्लॉक कराया गया, जिनकी संख्या नौ हज़ार सैंतीस है। तो नौ हज़ार सैंतीस मोबाइल नंबर और तीन हज़ार तीन सौ नौ मोबाइल फ़ोन के I M E I number को ब्लॉक कराया गया। तो देखिए इतने सारे पैसे जो होल्ड कराए जाते हैं। अब इसमें जो पैसे होल्ड होते हैं वो कई तरीके से होल्ड होते हैं। मैं काफ़ी सारे अपने वीडियोज़ में बताया हूँ। सपोज that आपका ये अकाउंट है और इस अकाउंट से जहाँ जहाँ भी पैसे गए हैं अगर किसी फ्रॉडस्टर, किसी फ्रॉड व्यक्ति के अकाउंट में पैसे चले गए, मान लीजिए दो, तीन या इससे ज़्यादा फ्रॉड व्यक्ति के अकाउंट में पैसे अगर चले गए तो उनका तो अकाउंट ब्लॉक होगा ही होगा, फ्रीज होगा ही होगा, आपका भी हो जाएगा। ये प्रथम दृष्टया माना जाएगा कि आप जानबूझकर भेजे हैं। उसके बाद में क्लेरिफिकेशन लिया जाता है, बाद में अनफ्रीज किया जाता है, पहले दोनों का अकाउंट आपका फ्रीज कर दिया जाएगा। या कोई फ्रॉडस्टर है, वो पैसे जगह जगह अकाउंट में ट्रांसफ़र कर रहे हैं, ठीक है। मान लीजिए आप साइबर कैफ़े चलाते हो, आपके पास आया, बोला कि आपके अकाउंट में पैसे भेज दे रहे हो, हमें निकाल दीजिए कैश, तो आप बोलोगे कुछ चार्ज लगेगा, हज़ार रुपये पे दस रुपये लगेगा, बोलेगा कोई दिक्कत नहीं, बीस ले लो लेकिन तुरंत दो, ठीक है। तो आप क्या करते हो, पैसे के लालच में आकर के, फिलहाल काम ही वही है, पैसा लेना और पैसे को देना, ठीक है। फिलहाल आपको पता नहीं वो फ्रॉडस्टर है, तो आप क्या करते हो, पैसे दे देते हो। हो सकता है वो संख्या ज़्यादा हो, वो कहता है नहीं मेरे को एक लाख निकालना है, दो लाख निकालना है, तो आप एक दो लाख ना जोड़ के आप ये जोड़ते हो कि दस दस रुपये के हिसाब से कितने पैसे हो गए, तो मेरे तो बहुत निकल जा रहे हैं, मेरे तो बहुत पैसे हो जा रहे हैं, तो आप उन्हें जो है पैसे दे देते हो, ठीक है। तो ऐसे में आपके अकाउंट में पैसे आ गए, उसने तो पैसे ले लिए कैश के रूप में, वो तो चला गया, लेकिन उसने अपना मोबाइल बंद कर दिया, अपनी यूपीआई आईडी जो है डीलिंग कर दी, हटा दी। फिर क्या हुआ, फिर तो आप उससे कोई कांटेक्ट नहीं कर पाओगे। अब आपका अकाउंट हो गया ब्लॉक, क्योंकि उसके अकाउंट से आ गए आपके अकाउंट में पैसे। अब आप फंस गए, आप दौड़ो, वो तो भाग चला, ठीक है। फिलहाल उसको पकड़ने में बहुत ही मशक्क़त करना पड़ता है और ऐसे में आपका अकाउंट ब्लॉक ही रह जाता है। अगर आ, किसी मिसअंडरस्टैंडिंग से, सपोज that मान लीजिए आपके अकाउंट में जगह जगह से पैसे आ रहे हैं, ठीक है, जगह जगह से पैसे आ रहे हैं, लेकिन उसी में एक फ्रॉड व्यक्ति है जिसके अकाउंट में कहीं से पैसे आए, उसमें उसमें क्या हुआ, एक फ्रॉड व्यक्ति है जिसने उस व्यक्ति के अकाउंट में पैसे भेज दिए थे जो आपके अकाउंट में भेजा, ठीक है। ये तीन लेयर समझ लीजिए, एक दो तीन, ये फ्रॉड व्यक्ति इसके अकाउंट में पैसे भेजा था और इसने पैसे आपके अकाउंट में भेजे थे, ठीक है। ये तो फ्रॉड नहीं है, ये आपको पता हो या ना हो। अगर इसने आपके अकाउंट में पैसे भेजे तो सबसे पहले देखा जाएगा चेन रिएक्शन के तहत ये जो है पैसे इसके अकाउंट में भेजा है, अब ये जिसके जिसके अकाउंट में पैसे भेजेगा सबका अकाउंट जो है फ्रीज कर दिया जाएगा, तो तीनों का अकाउंट जो है फ्रीज हो जाएगा। ऐसे में तीनों लोगों को बुलाया जाएगा और क्लेरिफिकेशन मांगा जाएगा cyber crime police द्वारा। अगर क्लेरिफिकेशन मिल जाता है, सब कुछ स्पष्ट हो जाता है, तो आपके अकाउंट को अनफ्रीज करने के लिए भी प्रोसीजर में डाल दिया जाता है। फिलहाल अनफ्रीज करने का क्या प्रोसीजर है, इस पर दर्जनों सैकड़ों वीडियो आपको इसी चैनल पे मिल जाएंगे, आप वॉच कर लीजिएगा। फिलहाल आपको इस वीडियो के माध्यम से बताना था कि पैसे भी बहुत सारे लोगों के वापस भी होते हैं। ज़्यादा ज़्यादा लोग जानते हैं पैसे फंस गए अब नहीं निकलेंगे, लेकिन ऐसा नहीं है। अगर आपका मैटर सब कुछ सही है, आप फ्रॉड नहीं हो, तो आपके पैसे ज़रूर वापस होंगे। तो क्या आपके भी पैसे अभी तक फंसे हुए हैं और अभी तक नहीं निकले? तो आपको क्या करना है, बहुत सारी मेरी इस पर वीडियो बनी हुई हैं इसी टॉपिक पे, आप उसको देखो और उस पर फॉलो करो प्रोसेस, और फिर नहीं होता है तो आप हमारे सोशल मीडिया पे हमसे कह सकते हो। फिलहाल हमने वेबसाइट पे भी मैंने डिटेल सारी डाल रखी है, cyber crime police का कॉन्टैक्ट नंबर डाल रखा है। हमारी वेबसाइट तक कैसे पहुँचे वीडियो लास्ट सुन लीजिए, कुछ पूछना हो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। अभी के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।
तो हमारी वेबसाइट पर आने के लिए आपको सबसे पहले आ जाना है गूगल के सर्च बॉक्स में और यहाँ पे आपको टाइप करना है नौकरी ऐप डॉट ब्लॉग स्पॉट। लिंक पर क्लिक करेंगे, ऑफिशियल वेबसाइट का पहला पहला लिंक आपको दिखेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर पहुंच जाएंगे।